साबूदाना का नाश्ता आप सबने बहुत तरह के खाए होंगे, लेकिन हम आज साबूदाना का नाश्ता जो बनाने वाले हैं एकदम नए अंदाज में बनाने वाले हैं। बहुत कम तेल में बनाएँगे, एक से दो चम्मच तेल में बनाएँगे और बहुत क्रिस्पी और बहुत टेस्टी ये नाश्ता बनके तैयार हो जाती है। इसको आप व्रत में भी खा सकते हैं।
हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हो? आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही अलग तरह से बनाया गया है। तो देर किस बात की, चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
अब इस नाश्ता को बनाने के लिए हमें लेनी है साबूदाना आधा कप। उसके बाद एक चम्मच में दूध डाल दी हूँ, ये कच्चा दूध है डाली हूँ और दही एक चम्मच डाल दूँगी। दूध और दही से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके हमारी तैयार होगी। अब खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसका जो टेस्ट है ना बहुत अलग तरह का लगता है, बहुत ही मज़ेदार बनके नाश्ता तैयार हो जाती है। मिक्स कर लेंगे अच्छा से ताकि मिक्स हो जाए दूध और दही और साबूदाना। मिक्स करने के बाद यहाँ पे अगर आप व्रत में बना रहे हो तो सेंधा नमक ले लीजिए। मैं व्रत का बना रही हूँ इसलिए मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ। अगर बिना व्रत का आप बना रहे हो तो आप कोई भी नमक डाल सकते हो। रेड चिली फ्लेक्स डाल देंगे तीखा के लिए आधी छोटी चम्मच। अगर आपके पास रेड चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप यहाँ पे हरी मिर्च बारीक बारीक काट के डाल दीजिए, आपको जितना तीखा खानी हो। चलते हैं अब गैस की तरफ। गैस पे मैं थोड़ी सी घी लगा दूंगी, घी या तेल जो भी आप व्रत में खाते हो उसको लगा दीजिए। अगर आप व्रत में बना रहे हो तो घी लगा दीजिए, अगर बिना व्रत का बना रहे हो तो कोई भी तेल लगा सकते हैं। इसके बाद हमें लेनी है प्रेशर कुकर की लीड या रबड़। तो साबूदाना हम दूध और दही में उसको भिगो के रखे थे ना, तीन से चार मिनट तक उसको हम रख दिए थे। उसके बाद थोड़ा थोड़ा फूल गया है। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल भी नहीं जलाना है। उसके बाद में बीचों बीच में रख के उसको चम्मच की मदद से उसको अच्छा से फैला दीजिए। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो दो से तीन बार इसी तरह से आप बना सकते हैं। अगर एक ही बार बनाएंगे तो बहुत मोटा हो जाएगा और बनने में टाइम भी लगेगा, उतना ज़्यादा क्रिस्पी भी नहीं बन पाएगा। इसलिए थोड़ा-थोड़ा रखिए और ज़्यादा मोटा नहीं इसको बनाना है, बस थोड़ा पतला ही इसको रखना है। तो देख सकते हैं चम्मच से मैं सेट कर दी हूँ, कितना अच्छा से सेट हो गया है अच्छा से ये। उसके बाद में इसका जो लीड है कुकर की उसको हम निकाल देंगे। तो बहुत ही अच्छा शेप में आ गया है, एकदम गोल शेप में। लीड या प्लेट से इसको ढक दीजिए तीन से चार मिनट तक और गैस का फ्लेम जला दीजिए एकदम मीडियम स्लो आंच पे। तीन से चार मिनट हो गई है, अब हम चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं नीचे एकदम क्रिस्पी हो गई है। तेल में बिल्कुल भी नहीं डाली थी, बस एक चम्मच लगा के उसको फैला दी थी।
उसके बाद में नीचे क्रिस्पी हो गई है, तब उसके बाद में हम इसको पलट देंगे। देखिए कितना अच्छा से पलटा भी जा रहा है और नीचे कितना अच्छा क्रिस्पी क्रिस्पी हो गया है, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो गई है। उसके बाद में फिर से मैं इसमें थोड़ी सी मैं तेल डाल दूँगी। तेल या घी जो भी आप व्रत में खाते हो उसको डाल सकते हैं। प्लेट या लीड से उसको ढक के कवर कर दीजिए दो से तीन मिनट तक मीडियम स्लो आँच पे, ताकि नीचे भी क्रिस्पी हो जाए। फिर मैं चेक करके देख रही हूँ तो देख सकते हैं नीचे भी कितनी ज़्यादा क्रिस्पी क्रिस्पी हो गई है, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो गई है। अब बिना तेल के बनी है ये नाश्ता, तो अब इसको हम निकाल लेंगे। अब इसको हम रख दे रहे हैं ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद बहुत ज़्यादा ये क्रिस्पी हो जाती है और बहुत ज़्यादा ये एकदम खस्ता हो जाती है। गैस का फ्लेम बंद कर दी हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी क्रिस्पी हो गई है, मैं दिखा दे रही हूँ। ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी क्रिस्पी हो गई है। अब इस नाश्ता को हम बनाएंगे पापड़ चाट। साबूदाना के पापड़ को और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे भी ली हूँ मैं तीन चम्मच दही, आधी छोटी चम्मच ली हूँ चीनी, मिक्स करके पापड़ पे मैं फैला दूँगी, डाल दूँगी अच्छा से। यहाँ पे आप टमाटर केचप भी ले सकते हो अगर आप व्रत में नहीं खा रहे हो तो। यहाँ पे मैं साबूदाना की स्नैक बनाई हूँ, वो भी मैं रख लूँगी। यहाँ पे आलू उबला हुआ डाल सकते हैं आप, जो भी मत खाना चाहते हो आप यहाँ पे रख सकते हो। अगर व्रत हो तो व्रत वाली चीज़ें यहाँ पे रख लीजिए, अगर व्रत नहीं हो तो आप बिना व्रत वाली चीज़ें यहाँ पे लगा सकते हो। चाट मसाला भी आप लगा सकते हो, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हो जाती है। लेकिन मैं व्रत का बना रही हूँ इसलिए मैं चाट मसाला का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। धनिया की पत्ती डाल देंगे। और यहाँ पे अगर आपको तीखा ज़्यादा खानी है तो रेड चिली फ्लेक्स या यहाँ पे हरी मिर्च काट के डाल दीजिए। देख लीजिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी बनी है और बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनी है। आप इसको खाएंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि ये साबूदाना का नाश्ता है। तो साबूदाना का पापड़ आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की रेसिपी हमारी आप लोग को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करना मत भूलिएगा।
अब वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। अपने फैमिली में बनाकर खाइए, एंजॉय कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।
साबूदाना का स्नैक्स इस तरह से बनाएंगे तो उंगलियां चाट चाट के खाएंगे, बहुत क्रिस्पी बहुत टेस्टी बनके तैयार हो जाती है एकदम नए तरीका से। साबूदाना को मिक्सिंग जार में रख के उसका पाउडर बना लेंगे। दो आलू कच्चा लेंगे, काट के उसमें दही डेढ़ चम्मच और दूध तीन चम्मच डाल के उसका पेस्ट बना लेंगे। एक मिक्सिंग बाउल में रख देंगे। उसके बाद में यहाँ पे रेड चिली फ्लेक्स आधा चम्मच तीखा के लिए, हरी मिर्च एक से दो और सेंधा नमक, और सेंधा नमक की जगह कोई भी नमक ले सकते हैं, धनिया की पत्ती और थोड़ा दूध और डालकर उसको सानेंगे। अगर दूध नहीं है तो पानी से भी आप सान सकते हैं। दो से तीन मिनट रख देंगे रेस्ट के लिए। उसके बाद ट्रायंगल शेप में बना लेंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे दो से तीन मिनट तक। तेल या घी गर्म हो गई है, उसमें ट्रायंगल शेप बना बना के उसमें सभी डाल देंगे। पाँच से छः मिनट तक उसको गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। गैस को फ्लेम लास्ट में स्लो कर देंगे। देखिए हमारी रेसिपी कितनी टेस्टी बनके तैयार हो गई। दही टमाटर केचप के साथ सर्व की।